नमस्कार, quick India channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Ek Phone Se Dusre Phone Me Apps को कैसे भेजते हैं, शेयर करते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको जिस phone se आपको ऐप्स को भेजना है, दूसरे फ़ोन में सेंड करना है, आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको उस फ़ोन के डिस्प्ले को ओपन कर लेना है। उसके बाद अब यहाँ से आपको जिस भी ऐप को शेयर करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको उस ऐप पे थोड़ा देर उंगली दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद आपको नीचे में एक शेयर का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको क्या करना है कि शेयर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आपको एक नियर बाई शेयर का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो भी आपको नियर बाई शेयर दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि दूसरे फ़ोन में आपको जिसमें भी ऐप को लेना है, रिसीव करना है, उस फ़ोन में आपको डिस्प्ले को क्या करना है कि ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है। डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक क्विक शेयर का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको क्या करना है कि क्विक शेयर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एवरी वन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको डन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको दूसरे फ़ोन में वह नेम दिख जाएगा। आपके आसपास में जो भी नियर बाई शेयर ऑन होगा यहाँ पे दिख जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर दूसरा फ़ोन आ गया है। यहाँ पर जो भी यहाँ पर हम जिस फ़ोन में भेजना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पर दिखा रहा है। तो अब आपको क्या करना है कि उसके नेम पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दूसरे फ़ोन में इस तरह से आपको एक पॉपअप आएगा। अब आपको क्या करना है कि एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो ऐप है यहाँ पर सेंड हो गया है, दूसरे फ़ोन में आ गया है। अब यहाँ से अगर आप इसको ओपन करना चाहते हैं तो आपको ओपन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर वो ऐप्स दिख जाएगा। अब इस ऐप पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है कि इंस्टॉल करने के लिए आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ से परमिशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद अब आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दूसरे फ़ोन में ऐप्स इंस्टॉल हो जाएगा। अब आपको डन पे क्लिक करना है और यहाँ से कट करना है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर दूसरे फ़ोन में ऐप इंस्टॉल हो गया है, आ गया है। तो इस तरह से आप एक Phone Se Dusre Phone Me Apps को शेयर कर सकते हैं, भेज सकते हैं, सेंड कर सकते हैं। धन्यवाद।